परम पूजनीय गुरुदेव बाबा श्री Neeb Karori जी महाराज के चरणों में सादर वंदन करते हुए आप सभी प्रेमी मित्रों को जय श्री राम। बाबा की कृपा से जुड़ा हुआ आज जो मैं दृष्टांत आपके सामने रख रहा हूँ, ये अनुभूति Shree Chandra Dev Gupta ji की है और ये छत्तीसगढ़ से उन्होंने हमें भेजा है। इस अनुभूति में मैं उनका नाम शेयर कर रहा हूँ, उनके राज्य का नाम शेयर कर रहा हूँ और किस शहर से हैं इसको शेयर नहीं करूंगा। कुछ और व्यक्तिगत जानकारियां जो उन्होंने मुझसे साझा की हैं वह भी मैं नहीं चाहता सार्वजनिक करना, क्योंकि उन्होंने तो मेरे साथ किया है और उन्होंने कहा है कि सब कुछ सार्वजनिक कर दूं, लेकिन मैं उनको सार्वजनिक नहीं करूंगा। आते हैं उनकी अनुभूतियों पर। वो एक सरकारी अधिकारी हैं जो रिटायर्ड हैं और उनकी उम्र 80 वर्ष के आसपास है अभी। और वो कहते हैं कोई धार्मिक रुझान मुझ में अंदर था नहीं बहुत पहले से, मैं कोई बहुत धार्मिक व्यक्ति नहीं रहा हूं। और उम्र के इस दौर में जब उनको समय अपना गुजारने के लिए कोई और साधन नहीं मिल रहा था, तब वो यूट्यूब पर काउंसलिंग के और कुछ अच्छे वीडियोस जो इंस्पायरिंग हो वो सब ऐसे ही देखते रहते थे। वो बताते हैं कि इस ऐसे ही देखने के क्रम में एक दिन उनके सामने मेरी काउंसलिंग की एक दो वीडियो आई और मेरी काउंसलिंग की एक दो वीडियो देखने के बाद जब उन्होंने मेरे चैनल को और सर्फ किया, तब उनके सामने फिर बाबा श्री Neeb Karori जी की भी कथाएं आने लगी, क्योंकि दोनों इसी चैनल पर सब कुछ अपलोडेड है। तो उन्होंने एक एक करके फिर धीरे धीरे मेरी लगभग सभी वीडियो देख डाली और वो बहुत ईमानदारी और साफ गोई से मुझे बताते हैं कि मुझे ना तो इतना ज्यादा मैं आध्यात्मिक हूँ और ना इतना ज्यादा मुझे इन सब पे भरोसा होता है, लेकिन आपकी काउंसलिंग की वीडियोस बहुत अच्छी लगी थी, इसलिए मैंने आपकी बताई हुई हर बात को सही मानते हुए मैं धीरे धीरे उनको समझने लगा और सच मान के उनमें डूबने लगा उन भावों में जो आपने कहा था। मैं गुप्ता जी के साफ गोई की भी बहुत प्रशंसा करता हूं कि उन्होंने सब बातें खुल करके बड़े स्पष्ट शब्दों में कही। अब दो साल पहले जब उन्होंने हमारे चैनल और वीडियो को देखना शुरू किया था काउंसलिंग वीडियो के माध्यम से, फिर जब वो बाबा को जाने, बाबा से जुड़ी कृपाओं को जो मैं लगातार बताता रहता हूँ वो उससे जुड़े। वो कहते हैं आपके जितने भी लाइव सेशंस आए, रात को तो मैं उतनी रात तक जग करके नहीं देखता, लेकिन अगले दिन मैंने उन सभी लाइव सेशंस को आपके जरूर सुना, देखा, प्रभावित हुआ। और उसके बाद उन्होंने मुझसे फिर कांटेक्ट किया था और कांटेक्ट करने का भी कोई खास प्रयोजन नहीं था, बस उन्हें मुझे धन्यवाद ज्ञापित करना था कि आप अच्छा काम कर रहे हैं और उसके बाद बात आई गई हो गई। अब आते हैं उस बात पर जो उनके जीवन में घटा। वो कहते हैं अचानक तकलीफ बढ़ी, तकलीफ बढ़ने के बाद उस वक्त कोरोना काल चल रहा था और जब तकलीफ बढ़ी कोई डॉक्टर कहीं उपलब्ध नहीं थे, तो फिर बड़ी मुश्किल से एक हॉस्पिटल में दिखाया गया और वहां से उन्हें पता चला कि वो हृदय रोग की ओर बढ़ रहे हैं और उसी के कारण जो है ब्लड प्रेशर अनियंत्रित होने की समस्या भी बढ़ रही है। तो डॉक्टर ने सजेस्ट किया कि वो एंजियोग्राफी की ओर जाएं। अब कोरोना काल में इतनी आसानी से सारी मेडिकल सुविधाएं उपलब्ध नहीं थी, तो वो कहते हैं कि और छह महीने का लगभग विलंब हो गया और जब कोरोना का दूसरा फेज खत्म हुआ तब जाकर के फिर धीरे धीरे टेस्ट की ओर गए।
जब उनकी एंजियोग्राफी कराई गई, टेस्ट कराई गई तो पता चला कि ब्लॉकेज बहुत ज्यादा है और अविलंब सर्जरी की आवश्यकता है। गुप्ता जी कहते हैं कि उन्होंने सर्जरी के लिए अपने बच्चों से मना कर दिया। उनका कहना था जितने भी दिन की जिंदगी बची है उतने दिन गुजार लेंगे। गुप्ता जी बताते हैं कि उस वक्त मैं उन्यासी प्लस में चल रहा था, तो सोच रहा था कि 80 साल की उम्र में अपने शरीर की और दुर्गति या सर्जरी वगैरह में जाकर के न करवाऊं, जितने दिन भी जिंदगी मिली है उतने दिन जिंदगी गुजार लूं। इसी जद्दोजहद में कुछ दिन वो बात और टल गई और धीरे धीरे उनकी परेशानियां बढ़ती गई और जटिलता बीमारी की बढ़ती गई। गुप्ता जी बताते हैं आगे कि जैसे जैसे मेरी बीमारी और जटिलताएं बढ़ती गई और जैसे जैसे मैं अक्षम होता चला गया, शारीरिक रूप से परेशान होता चला गया, मेरे मन में बाबा के प्रति, बाबा श्री Neeb Karori जी महाराज के प्रति एक खिंचाव बढ़ता गया। गुप्ता जी एक और बात अपने जीवन का बताते हुए बताते हैं कि अपने लगभग 35 साल की नौकरी में अधिकारी के रूप में उन्होंने कई अच्छे और कई बुरे दोनों ही तरह के काम किए हैं, कई जगह कंप्रोमाइज भी किया है जीवन में अपने पद के साथ। इसीलिए मैंने उनका पूरा परिचय स्थान के साथ खोलना उचित नहीं समझा। और वो कहते हैं कि मैं Baba Neeb Karori से जब जैसे जैसे जुड़ने लगा तो मुझे अपने जीवन के उन हिस्सों पर जहां मैंने कुछ गलत किया था पछतावा भी होता था और मैं सोचता था कि बाबा की कृपा मुझ जैसे अधम को क्यों मिलेगी। बाबा होंगे, बाबा कृपा भी करते होंगे, लेकिन मुझ जैसे अधम पर कृपा क्यों करेंगे जिसने न जाने कितने पाप किए हैं। उन्होंने कई बातें मुझसे साझा की हैं जो मैं यहाँ पे प्रासंगिक नहीं है, साझा नहीं करूंगा, लेकिन उन्होंने इतनी ही बात से आप समझ जाइए कि उन्होंने जो कहा उसका सार तत्व यही था कि नैतिक अनैतिक की परिभाषा से परे उन्होंने जीवन में कुछ न कुछ ऐसे काम किए थे जिससे उनको लगता था कि मैं बहुत बड़ा पापी हूं और मेरे पापों के कारण शायद गुरुदेव की कृपा मिलनी मुश्किल है। बाबा तो बहुत पवित्र है और बाबा की ये जो भावनाएं हैं, बाबा जिसके ऊपर भी कृपा करते हैं उनकी भावनाएं बहुत पवित्र होती होंगी, तो मुझ जैसे अधम के ऊपर बाबा की कृपा नहीं होगी। और मन में ये भाव रखते हुए बाबा से वो अपने ऊपर कृपा करने की प्रार्थना भी नहीं करते थे। लेकिन वो बताते हैं कि बाबा से जुड़ाव मेरा बढ़ता जा रहा था। फिर धीरे धीरे करके आया सर्दियों का महीना, ये 2021 दिसंबर, जब लगा कि अब जीवन में आगे बढ़ना बहुत मुश्किल है और उन सर्दियों में वो बहुत ही परेशान हो गए और उनकी हार्ट की बीमारी इतनी ज्यादा तीव्र हो गई कि जिस किसी भी डॉक्टर के पास जाए वो डॉक्टर सीधा कहता था उनकी सारी रिपोर्ट देख के कि सर्जरी ही अंतिम उपाय है, नहीं तो आपको बचाया जाना असंभव है। और वो सर्जरी के लिए तैयार हो नहीं रहे थे और बिना सर्जरी के जीना मुश्किल हो रहा था और हर दूसरे दिन हॉस्पिटल और हॉस्पिटल के बाद डॉक्टर का यही जवाब। गुप्ता जी कहते हैं कि अंत में परिवार वालों की मर्जी के सामने मैं विवश हो गया और उन्होंने श्री रामकृष्ण मिशन से जुड़े एक हॉस्पिटल का अपॉइंटमेंट लिया और वहां के अपॉइंटमेंट के बाद वहां जो नियत तिथि थी वहां जाकर के दिखाया गया और वहां डॉक्टरों ने उनकी स्थिति की जांच की और फिर उनको सर्जरी की एक तारीख घोषित की और उनको उधर हॉस्पिटल में भर्ती कर लिया। गुप्ता जी बताते हैं कि हॉस्पिटल में भर्ती होने के दौरान भी मैं आपकी वीडियो देखता था और जो भी लाइव सेशन उस वक्त में आए, मेरे पास और कोई भी काम फिर नहीं बच गया था इसके सिवा कि जब भी मैं ठीक रहूं, थोड़ा भी अच्छा फील करूं तो आपके पुराने वीडियोस या बाबा से जुड़ी और भी चीजें देखूं। लेकिन प्रार्थना उन्होंने फिर भी बाबा से ये नहीं किया कि बाबा मुझे ठीक कर दीजिए, क्योंकि उनके मन में ये भाव घनीभूत थे कि उन्होंने जिंदगी में इतने पाप करे हैं कि बाबा उन सबको माफ करके उन पर कृपा शायद नहीं करेंगे। धीरे धीरे सर्जरी का जैसे जैसे वक्त नजदीक आता गया, वो कहते हैं कि बाबा के प्रति अनुराग और प्रेम बढ़ता चला गया और एक समय स्थिति सिर्फ इतनी बच गई कि जब डॉक्टर ने कहा कि ऑपरेशन के बाद भी चूंकि जटिलताएं बहुत हैं और उम्र इनकी बहुत हो चुकी है और देर भी काफी की जा चुकी थी इस बीमारी के बाद, तो डॉक्टरों ने कहा कि 20% सक्सेस के चांस हैं और 80% अनसक्सेस के चांस हैं, लेकिन और कोई उपाय नहीं है और सर्जरी एकमात्र विकल्प है, हमें उसमें जाना ही पड़ेगा। गुप्ता जी बताते हैं कि मैं जीवन के प्रति आस छोड़ चुका था और एक तरह से कोई ऐसी मन में इच्छा भी नहीं थी कि अब जी करके और खास करना भी क्या है, 80 वर्ष की उम्र तो हम काट ही चुके हैं। तो गुप्ता जी अपने मनोभाव मुझसे साझा करते हुए बताते हैं कि हमने सोचा कि जो हो रहा है अच्छा हो रहा है, अगर मैं सर्जरी रूम से ऑपरेशन थिएटर के बाहर जिंदा नहीं भी निकला तो मैंने अपने जीवन में अच्छा बुरा जो भी किया है उसके प्रति बाबा से एक बार माफी मांग लूं। तब वो कहते हैं कि जो कैलेंडर हम लोगों ने साझा किया था, जिसे बहुत से भक्तों ने डाउनलोड किया है, और वो मार्च का महीना धीरे धीरे आ गया जब उनको सर्जरी की नियत तिथि नजदीक आ रही थी, तो कैलेंडर उन्होंने भी डाउनलोड किया था और मोबाइल पे बाबा की वो फोटो कैलेंडर में देखते रहते थे। फिर उन्होंने अपने परिवार के सदस्यों से कहा कि इसकी एक कॉपी प्रिंट करके ले आओ। तो उनके घर वालों ने उसमें से मार्च के महीने की जो मार्च के महीने में जो बाबा की पोज है और जो मार्च के महीने का पेज है उसको प्रिंट करके ला के उनके सामने लगा दिया। गुप्ता जी बताते हैं कि मैं दिन रात उसमें बाबा की मुस्कुराती हुई तस्वीर को देखते रहता था और जब भी थोड़ा सा स्वस्थ महसूस करता था तो फिर आपकी वीडियो चला करके सुनता रहता था और जब स्वस्थ महसूस नहीं करता था तो एक टक बाबा को निहारता रहता था और यही कहता था कि बाबा मैं इस लायक तो नहीं हूँ, लेकिन आप मुझे माफ कर दीजिए जो मैंने भी अपराध किए हैं अनजाने में, और अगला जन्म ऐसा दीजिएगा मुझे जिसमें मैं इन अपराधों से मुक्त हो सकूं। मेरे अंदर ऐसा बोध और बुद्धि उत्पन्न हो कि जब मेरे पास पद हो और समय हो, उस वक्त मेरे अंदर इतनी बोध भी हो कि मैं सही गलत को पहचान सकूं और सही निर्णय ले सकूं, कोई भी ऐसे पाप कर्म में रत न हो सकूं जो इस जीवन में मैंने किया है। अब गुप्ता जी की ये प्रार्थना बाबा तक पहुंच रही थी, क्योंकि गुप्ता जी को मेरे कहने से वो कहते हैं मुझे ऐसे विश्वास नहीं होता, लेकिन आपने कहा था कि बाबा फोटो के सामने की गई प्रार्थनाएं सुनते हैं, इसलिए मैं बाबा से ये सब बातें मन ही मन किया करता था कि आप बाबा मेरी प्रार्थनाएं सुनते तो जरूर होंगे, उसकी रिप्लाई वो दे ना दे, लेकिन वो मेरी प्रार्थनाएं उन तक पहुंच रही हैं। तो इस तरह से वो बाबा से प्रार्थना कर रहे थे। धीरे धीरे करके वो दिन भी नजदीक आ गया जब उन्हें सर्जरी के लिए जाना था। और वो कहते हैं कि सर्जरी के लिए जाते वक्त मुझे कोई उम्मीद नहीं थी कि मैं वापस लौट करके आऊंगा और इन आंखों से फिर से दुनिया में और किसी भी चीज को देख पाऊंगा। उस मनस्थिति में वो कहते हैं कि मुझे बाबा याद रहे और बाबा से कैसे करना है स्तुति जो मैंने बताया है वो याद रहा। उन्हें वो हनुमान जी का मंत्र याद रहा जो संक्षिप्त हनुमानाष्टक मंत्र मैंने बताए थे। वो कहते हैं कि बाबा Neeb Karori पार्ट वन और पार्ट टू के वीडियो में जिस तरह से मैंने समझाया था और बताया था कि बाबा ने कैसे मुझ पर कृपा करी, मैं वहां गया तो क्या दृश्य मैंने देखा था, बोले वो सब दृश्य मेरे नजरों के सामने जीवंत होते रहे। और ऑपरेशन थिएटर में जाने के बाद जब तक वो होश में थे तब तक वो इन्हीं सब ख्यालों में खोए हुए थे। और एक बार भी तब भी उन्होंने बाबा से नहीं कही कि बाबा मुझ पर कृपा करिए। उन्होंने सिर्फ ये कहा कि बाबा आप मेरे साथ बने रहिएगा, अच्छा हो बुरा हो ये सब मुझे स्वीकार है। इस जीवन में मैंने कुछ अच्छा भी किया है, कुछ बुरा भी किया है, और उन सबको लेकर के इस दुनिया से अगर मैं आज इस सर्जरी के बाद, क्योंकि डॉक्टर ने कहा है 80% अनसक्सेस के चांस है और 20% ही सक्सेस के चांस है, तो उनको लग रहा था कि शायद अब इसके बाद जिंदा मैं नहीं बचूंगा। तो वो कह रहे थे बाबा आप मेरे साथ रहना ताकि मेरा अगला जन्म अच्छा हो। और गुप्ता जी कहते हैं कि धीरे धीरे फिर उनको होश नहीं रहा और डॉक्टरों ने सर्जरी शुरू कर दी। लेकिन अपने अवचेतन में वो बताते हैं कि सर्जरी के दौरान हर वक्त बाबा उनके पास मौजूद थे। उन्हें हर वक्त जो वो दीवार में बाबा की तस्वीर छोड़ के आए थे चिपका हुआ, वो उनके मन मस्तिष्क में ऐसी बसी थी को कह रहे हैं कि मुझे तो नहीं पता कि डॉक्टर कैसे सर्जरी कर रहे होंगे, क्या कर रहे होंगे, लेकिन वो अपने होश आने तक अवचेतन मन में बाबा की उसी वही तस्वीर उनके सामने थी और उन्हें लग रहा था कि बाबा की गोद में बैठे हैं और उन्हें किसी भी तरह की और कोई एहसास उनके मन में बचा हुआ नहीं था। जब उनको एक सफल सर्जरी के बाद क्रिटिकल केयर यूनिट में शिफ्ट किया गया और डॉक्टरों की देखरेख में उनको रखा गया, और तब भी वो होश में तुरंत नहीं आए थे, समय लगा उसमें भी। उस समय की जो अनुभूतियां हैं उसको बताते हुए भी वो बताते हैं कि जब मैं ऑपरेशन थिएटर में गया था उस वक्त से लेकर के बीच में मेरे होश में आने तक के समय में मैं एक स्वप्नावस्था में था, जहां मेरे सामने हर वक्त बाबा अनेक प्रकार की लीलाएं करते हुए विराजमान थे। वो कहते हैं मैं सबको शब्द नहीं दे सकता, लेकिन जो कुछ भी मेरे साथ अनुभूतियां थी वो बड़ी दिव्य थी। और अगर उनके परिवार की बात बताऊं तो उनके परिवार वालों ने बताया कि ऑपरेशन करते वक्त चूंकि मामला क्रिटिकल था, डॉक्टरों ने एक दो बार इमरजेंसी फेस की और बहुत ही बड़ी इमरजेंसी फेस की, जहां लग रहा था कि अब शायद इनको बचा पाना मुश्किल है, लेकिन फिर अचानक से कुछ न कुछ ऐसे चमत्कारिक ढंग से काम होते चले गए कि सब चीजें हेल्थ के सारा पैरामीटर्स धीरे धीरे नॉर्मल होते चले गए। अब इसके आगे की बात में यह है कि क्रिटिकल केयर यूनिट में जब गुप्ता जी बैठे हुए थे और कभी कभार उनके परिवार के कुछ सदस्य उनसे मिलने जा रहे थे, तो वहां पर उनके परिवार वालों ने भी देखा वहां जो और कुछ मरीज भर्ती थे जो ज्यादा स्वस्थ थे, उन्होंने भी देखा कि एक गेरुआ वस्त्र पहने सन्यासी की मुद्रा में घूमते हुए एक आते हैं और उनका हालचाल बार बार लेकर के चले जाते हैं और कई बार पांच दस मिनट तक उनके पास भी बैठते हैं और उनके सिर पर हाथ फेर के चले जाते हैं। वो लोग भी सभी सोच रहे थे कि ये कोई यहीं के डॉक्टर होंगे, चूंकि रामकृष्ण मिशन से जुड़ा हुआ हॉस्पिटल है, इसलिए संतों की वेशभूषा में वहां किसी डॉक्टर के होने पर किसी को आश्चर्य नहीं हो रहा था। गुप्ता जी बताते हैं कि जब मैं होश में आया तब मैंने फिर से कहा कि बाबा को मेरे सामने लाओ, क्योंकि मैं अगर जिंदा हूं तो बाबा की कृपा से जिंदा हूं। बाबा अब तक तो मेरी आंखों के सामने थे। बोले जब मैं आंख खुली तब मैं एक अलग दुनिया में आया और जब मुझे होश हुआ कि अब मैं जिंदा हूं, मेरा सर्जरी के बाद मैं जीवित बच गया हूं, तब मैं सोच रहा था कि अभी तक मैं किस आनंद में था। अभी तक तो बाबा Neeb Karori जी महाराज मेरे सामने थे और मेरे साथ। तो फिर उन्होंने जिद करी और उनकी जिद पर फिर बाबा की तस्वीर उनके सामने लगाई गई और फिर वो बाबा को निहारते रहे। और उस बीच में दो तीन दिनों में वो जो संत वेशधारी एक डॉक्टर थे वो कई बार आते जाते रहे, हाल देखते रहे, इनकी तरफ देख के मुस्कुराते रहे, आके इनके शरीर पर हाथ फेर जाते थे, इनके पास कभी बैठ जाते थे, कैसे हो हाल पूछ जाते थे और चले जाते थे। अब आया गुप्ता जी के डिस्चार्ज होने का समय, जब वो हॉस्पिटल से डिस्चार्ज होने वाले थे। और जब डिस्चार्ज होने वाले थे तो उन्होंने कहा कि जिन डॉक्टर साहब ने बार बार मेरा हालचाल पूछा है, कई बार इस वार्ड में आए गए हैं, उन डॉक्टर साहब से एक बार उनका शुक्रिया अदा करते हुए मैं फिर यहाँ से जाना चाहता हूँ। उन डॉक्टर साहब का पता लगाओ और उनसे एक बार हमें मिलवा दिया जाए। अब असली बाबा का चमत्कार आपको यहाँ दिखेगा। जब उन डॉक्टर साहब की खोज की गई तो डॉक्टर साहब उस हॉस्पिटल में कहीं मिले ही नहीं। जब नहीं मिले तो घर वाले परेशान। और जब मैं पहले ही बता चुका हूं, गुप्ता जी एक अधिकारी के रूप में रिटायर हुए हैं, इनके बच्चे भी बड़े पोजीशन पर हैं, तो बच्चों ने फिर जिद ठानी कि ऐसे कैसे, यहाँ तो कैमरे लगे हैं, कैमरे में से देख करके निकालते हैं। और फिर उन्होंने हॉस्पिटल स्टाफ को बोला कि सीसीटीवी फुटेज देखो। सीसीटीवी फुटेज देख करके जिन डॉक्टर साहब के बारे में उनके पिताजी कह रहे हैं कौन से मिलना है, वो आते रहे हैं मेरा हालचाल पूछने के लिए, तो उनसे फिर मिलाया जाए, उनको पहचानिए और उनके बारे में बताइए। अब आश्चर्य की बात ये देखिए कि पिछले पाँच छह दिनों की जितने दिनों से वो सीसीयू में बैठे थे, क्रिटिकल केयर यूनिट में लाए गए थे, सारे दिनों के फुटेज चेक कर लिए गए और वैसा कोई व्यक्ति घूमता हुआ नहीं पाया गया जिसे उस वार्ड में मौजूद हर व्यक्ति ने देखा था, लेकिन किसी भी कैमरे में वो कैप्चर नहीं हुए। जिसे होश में आने के बाद भी गुप्ता जी ने कई बार गुप्ता जी से वो हाथ मिला के जा चुके थे, गुप्ता जी के शरीर पर हाथ फेर के जा चुके थे, गुप्ता जी का हालचाल पूछ के जा चुके थे। और भी दो तीन मरीज थे जिनसे वो बात करके गए थे, हाथ फिराते हुए उनके ऊपर भी गए थे, उनका हालचाल भी खड़ा होके लिया था, लेकिन कैमरे में ऐसा कोई भी फुटेज नहीं मिला और पिछले पांच छह दिनों की सारी फुटेज चेक कर ली गई। और ऐसा हुआ है ये बताने वाले उस वार्ड में भर्ती कई मरीज थे जो बता रहे थे कि हमने ऐसे बाबा को देखा है। गुप्ता जी रो पड़ते हैं इस घटना को बताते हुए और कहते हैं कि बाबा हर वक्त मेरे साथ मौजूद थे। मैंने कभी भी नहीं प्रार्थना की थी, कभी भी याचना नहीं की थी कि बाबा आप मेरे पापों को क्षमा कर दीजिए। मैंने कहा था बाबा आप मेरे साथ केवल बने रहिएगा ताकि मुझे बोध रहे कि मेरा अगला जन्म ठीक से हो, और मैंने जो इस जन्म में कुछ ऐसे कुकर्म किए हैं जिनकी माफी शायद नहीं है, तो आप मुझे उनसे निवृत्त करा दीजिएगा ताकि मैं आगे इनका प्रायश्चित कर सकूं। लेकिन बाबा तो भक्त वत्सल हैं, बाबा दयालु हैं। उन्होंने जो 80% असफलता और सिर्फ 20% सफलता जहां सर्जरी में दिख रही थी, वहां से बाबा ने उन्हें न सिर्फ जिंदा वापस इस दुनिया में लेके आए, बल्कि गुप्ता जी के शब्दों में जब उनकी सर्जरी चल रही थी और वो अपने होशो हवास में नहीं थे, तब भी बाबा की गोद में थे, और जब उन्हें होश आ चुका था और क्रिटिकल केयर यूनिट में थे, तब भी बाबा हर वक्त उनके साथ थे। अब गुप्ता जी कहते हैं कि बाबा की जितनी भी कृपाएं आपने अपने चैनल पर बताई हैं, पहले मैं आधे अधूरे मन से उन पे भरोसा करता था, और जब बाबा की ऐसी कृपा मेरे साथ खुद घट गई और कैमरे में भी बाबा कैप्चर नहीं हुए, लेकिन हमने बाबा को अपनी आंखों से देखा है, तो इस अलौकिक घटना के बाद अब मैं बाबा पे कैसे भरोसा नहीं करता। और ये कहते हुए फफक फफक कर गुप्ता जी रो पड़ते हैं। अभी भी गुप्ता जी का परिवार उनके अच्छे से देखभाल कर रहा है, उनकी तबीयत अच्छी है। मैं इस अनुभव को चैनल पर साझा नहीं करना चाहता था, लेकिन वो बार-बार पूछ रहे थे कि मेरी अनुभूति को सर अगर आप बताने लायक उचित समझें तो जरूर बता दीजिएगा, क्योंकि ये बाबा की मेरे ऊपर बड़ी दिव्य कृपा हुई है। फिर अंततः मैंने निर्णय लिया कि इस अनुभूति को चैनल पर भक्तों के बीच में रखा जाए। मैं चाहता था कि गुप्ता जी पूरी तरह से स्वस्थ हो जाएं। हम सभी भक्तों की मंडली और Insight Spirituality family Gupta ji को दुआएं देती हैं कि वो शीघ्र स्वस्थ हो जाएं और बाबा की कृपा से वो शतायु हों, 100 साल की उम्र पाएं, और उनके मन में जो अपराध बोध बैठा है कि मैंने कुछ कुकर्म किए हैं, वो ऐसे ही प्रायश्चित हो जाता है जब आपको अपने अपराध का याद हो, स्मृति हो कि मुझसे कुछ गलती हो गई है। और निश्चित रूप से आगे आपको बाबा ऐसे कुछ बहुत अच्छे जन्म में देंगे और बहुत अच्छे कर्मों को करने के लिए आपको कोई ना कोई अवसर जरूर उपलब्ध कराएंगे। इस जन्म में भी बाबा जब आपको वापस अभी जिंदा लेकर के आए हैं तो निश्चित रूप से आपके माध्यम से कुछ न कुछ और बहुत बेहतर बाबा करवाना चाहते होंगे। फिर मिलूंगा आगे किसी अनुभूति के साथ, तब तक के लिए सभी प्रेमी मित्रों को जय श्री राम।